हेलो माई दियर स्टूडेंट्स वेलकम करता हम हमाँ बायत पंचाल एक बहुत द्रादा इंपोर्टर्ट वीडियो में तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास प्राइफ का चैप्टर वन जो कि है दा सॉलिड स्टेट इसका वन शोट करेंगे और इस बन शोट में इस पूरे के पूरे चैप्टर को खलास कर देंगे खतम कर देंगे देखो यह सोलिड स्टेट मैं कहूं तो बहुत रहंती चैप्टर है अगर आप एक के ट्रोपिक पड़ोगो बहुत अला टाइम लगया यह वीडियो एक क्विक रिविजन करवा देगी हर एक ट्रोपिक को हमने टच किया हर एक ट्रोपिक को बहुत अच्छे समझाया है इस वीडियो के देखने के पाद आपको क्या करने है एक क्या क्या करने है जो भी आपको कोशन लगाने है डिरेक्ट आप वह कोशन लगा सकते हो बहुत बढ़िया से एक के ट्रोपिक को कव नोट्स आपको regular मिलते रहेंगे और आपको कुछ queries रहती है आप लोग मुझे comment करके बदा सकते हो या फिर इंस्टा पर भी message कर सकते हो चलिए बेटा जी चेप्टर को देखिए बहुत अच्छे समझना आप लोग ने और चोटे-चोटे नोट्स देखिए यह कहा है चेक्टर fast device है तो चाहो तो चोटे-चोटे नोट्स खुझ से भी साथ की साथ बना सकते हो मजाद आएगा चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास को आप स्टार्ट करते हैं सबसे पहले solid किसे गई नहीं सीपल सी definition हो सकती है it is that state of matter that state of matter which have definite shape definite shape mass and volume यह solid की वह state है यह matter की वह state है जिसमें definite shape रहेगा mass and volume simple सी बात समझो जैसे यह है यह हमारे पास एक solid है इसके fix shape fix इसका mass होगा and fix is next space occupy करना इसका fix volume भी है तो यही बहुत अक्या solid की और यही सबसे simple definition भी है सबसे पहले हम लोग जो बात करेंगे वो दो तरह के solid होतने हो बिटा दी कोई-कोई से first of all crystalline solid and second is amorphous solid बहुत important इनका difference है और बहुत ज्यादा chances है कि यह paper में आ जाए हम crystalline solid किसे कहेंगी and हम लोग amorphous solid किसे कहेंगी अब इस class को मैं आगे बढ़ाऊँ इससे पहले simple से एक word है आप लोगोंने कहीं बार सुना भी होगा Constituent particles Chemistry का सबसे famous word है Constituent particles Constituent particles का मतलब क्या होता है बनाने वाले पदार्थ ठीक है किसी भी चीज को जो बनाने वाले हैं Chemistry में हर एक चीज हर एक चीज किससे मिलके बनती है aim से मिलके बनती है aim means atom i means ion m means molecule याद रखिए chemistry में हर एक चीज किससे मिलके बनेगी atom से, ion से या फिर molecule से atom किसे कहेंगे जैसे हमारे पास na है cl है दोनों अलग-अलग है they are atoms अगर वो combined हो जाते हैं तो वो क्या बन जाएंगे molecule और अगर वो combined होके dissociate हो गए तो वो क्या बन जाएंगे यापर ions बन जाएंगे याद रखिए अब यहाँ पे आते हैं crystalline solid किसे कहेंगे हम लोग simple definition है को पहले बना के देख सकते हैं आप लोग कुछ इस तरह से crystalline solid के particles arrange होते हैं कुछ इस तरह से हम इस तरह से इस तरह से clear है तो इसे हम लोग simply क्या बहुत सकते हैं देखो इस तरह से लगा सकते हैं तुम लोग जाओ तो अब इसके दो बेटवी particles हैं वो एक pattern में लगे हैं एक के बाद एक के बाद एक यहाँ पे बढ़ बहुत अच्छा रहेगा Constituent particles are arranged in regular pattern Constituent particles are arranged in regular pattern यहाँ पे particles का pattern क्या है भी या regular है regular means एक के बाद एक एक के साथ एक और यहाँ पे बात करो ठीक आ रहे हैं फिर गयाता है है ना एक बच्चा है regular आया फिर चुटी फिर आया फिर चुटी इस तरह चल रहे हैं और इसको आप लोग simply किस तरह से लिख सकते हो Constituent particles are arranged in irregular pattern यहाँ पे pattern क्या रहेगा भी या irregular रहेगा समझते हो irregular मतलब कुछ fix नहीं है कि कौन कहां पे आने वाला है अब देखो गर regular रहेगा तो यहाँ पे आप लिख सकते हो definite shape इनकी जो shape होती है definite होती है mischief होती है fix होती है अब यहाँ पे बात करो इदर उदर particles हैं तो definite shape नहीं हो सकती तो यहाँ पे आप लिख सकते हो they have indefinite shape इनकी shape क्या रहेगी या indefinite रहेगी अगले point पे चलते है अगले point पे चलते हैं इनके particles बिल्कुल साथ साथ लगे हैं तो जब हम इसको कटेंगे मानलो हमने इसमें cutting की इस तरह से मैंने इसको कट दिया तो यह कुछ इस तरह से cutting शो करेगा और अगर हम इसको कटें नोटिस कीजिए यहाँ पे gap बहुत जाद है तो यह कुछ इस तरह से कटने वाला है इस तरह से तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते है that they show clean cleavage clean cleavage when cutting clean cleavage when cutting इस बात का अदर समत्यों कि जब इनको काटा जाएगा तो यह बिल्कुल soft suffice से कटेंगे और यहाँ पे बात करो gap है rough cleavage होगी इस तरह से जिख सकते हो rough cleavage when cutting they show rough cleavage when cutting जब अब इनको कटेंगे तो यह roughly कटेंगे soft suffice से नहीं कटेंगे क्योंकि इनके particle बिल्कुल पास पास लगे हैं तो इनकी force of attraction बहुत जादा होगी बहुत जादा यह जूसरे से attraction शो करेंगे तो इससे लंबे लंबे structure बढाया जा सकते हैं तो यहाँ पे आपनों लिख सकते हो they show long order arrangement long order arrangement ठीक है इनसे बड़े बड़े structure बनाया जासते है अभी example समझेगे जाद अच्छा से clear होगा यहाँ पे बात कीजिए बटा जी तो gap बहुत जाता है gap आने की वज़े से force of attraction बीक हो जाती है तो इनके crack होने के consist बहुत जाता है तो यहाँ पे आपनों लिख सकते हो they show rough cleavage they show rough cleavage van cutted cleavage van cutted they show short order arrangement short order arrangement short order arrangement इस बात का मतलब समझेए क्या है इस बात का मतलब short order arrangement का क्योंकि gap बहुत जाता है gap irregular है कभी भी आ सकता है force of attraction बीक रहेगी break बज़ाएंगे आगे बढ़ते हैं तो आप नोटिस कीजिए सारे पार्टिकल पास पास लगेए उनका melting point fix होगा पहले बाद और high होगा तो यहाँ पे हम लोग एक word यूज करते हैं they show sharp melting point they show sharp melting point इस बात का मतलब क्या है sharp means होता है like एक mobile है मैं बहुत देता हो mobile आएगा 35,500 एक fix बात बोलती है और इनकी बात करें they melts over a range of temperature over a range of temperature इसका मतलब क्या है जैसे मैं बहुत हो बहुत देख ले mobile आदेगा 34,000 मैंने कोई fix point नहीं बोला और यहां के मैं बहुत बहुत है तो यहां के मैं बहुत है क्रिश्टलाइन solid का melting point रहेगा मैंशा sharp रहेगा कि श्लाइन solid को true solid बोला जाता है and amorphous solid क्या होते है amorphous solid होते है pseudo solids pseudo solids कह सकते है pseudo का मतलब होता है धोखा नकली नाम पे कलंक यह solid के नाम पे कलंक है कोई solid वाली बात नहीं है यह फिर इंगा दुछा नाम बहुत famous होता है super cold liquid सभी super cold liquid क्या है आप simple समझो कोई liquid है मालो पानी है पानी को ठंडा कर देंगे वो ठंडा पानी बन जाएगा बट अकर आप से बहुत जाला ठंडा कर दोगे तो वो परभ बन जाएगी जो कि solid होता है बट उसमें solid वाले गुंतों सारे नहीं होंगे तो इस तरह से बहुत सारे example है example की बात कर लें कि इस line solid की example क्या होंगे बैटा दी metal जितनी पे होते हैं iron, aluminium, copper, gold या फिर sword जो हो गया like NACL यह सब example होते हैं बट यह solid के amerfest solid की बात करो जब भी आपको amerfest solid के नाम पुछ रहा है तीन चार नाम होते हैं glass rubber, plastic यह कहने को solid है बट इनके अंदर solid वाली बात नहीं होती clear है अब एक और point बहुत important है उसको भी explain करें हम लोग crystalline solid जो होते हैं these are anisotropical in nature anisotropical in nature anisotropical होते हैं anisotropical होते हैं nature में anisotropical क्या अभी discuss करते हैं अभी लिखो amerfest solid क्या होते हैं amerfest solid हमारे पास होते हैं isotropical in nature isotropical in nature अभी इन बात तो को मतलब समते हैं बेटा जिस बहुत जाला important है साथ साथ भी लोग बैश जाएगा वैसे मैं time do not worry अभी समझते हैं कि isotropy का क्या मतलब है anisotropy का मतलब है एक होता है हमारे पास isotropy और एक होता है हमारे पास anisotropy anisotropy simple समझो इसका shortcut होता है sd sd मतलब सन्य जो जो तुमारे देख गए और यहांट आप लोग याद रसकते हो dd dd मतलब दूर दर्शन तो यहाँ देखना सन्य जोर की फिलम आई है दूर दर्शन पे size का मतलब क्या हुआ s का मतलब हुआ same physical properties same physical properties sd का मतलब क्या हुआ in a different direction different directions isotropy का मतलब क्या हुआ हुआ पैटे जी same physical properties in different direction dd का मतलब क्या हुआ d का मतलब याद रखी है d का मतलब है different physical properties physical properties in d d का मतलब यहां पे रहेगा different directions different directions directions जो physical property same show करेगा हर एक direction में उसका मतलब है वह होता है पैटे जी isotropical substance and यहां पे जोएगा different physical property in different direction इस तरह के सब्स्टांस को हुआ and isotropical substance short cut क्या था सनी जोल की फिलम कहा देखने है दूर दर्शन पे देखने है और आगे समझिए I A Sunny Studio की फिलम आग ए धमचिय है थ़ों दर्शन पे और I A उसकी फिलम कहां बैटके देखेंगे AC रूम में बैठके द के देखेंगे I A उसकी फिलम कहां बैटके देखते हैं AC रूम में बैटके देखते हैं I का मतलब होगता है isotropy isotropy is shown by a यह में होता है Amorphous Solid, Isotropy is shown by Amorphous Solid and A, C का मतलब क्या हुआ, A, C का मतलब क्या हुआ यहाँ पर Anisotropy is shown by C, C का मतलब यहाँ पर है Crystalline Solid Anisotropy is shown by Crystalline Solid, अभी याद है Crystalline Solid के एक्जमपल, हमने लिखा भी है Anisotropy जो कुछ Lies Solid होते हैं वो Anisotropy होते हैं और जो Amorphous Solid है वो Anisotropy होते हैं Shortcut क्या है, Sun Ingram की फिलम, जो दर्शन पे आई यह उसकी फिलम कहां बैठके देखते हैं एसी रूम में बैठके देखते हैं, एक जुरूरी बात, Physical Properties कौन-कौन सी होती है दूसरा आप लोग लिख सकते हो, Thermal Conductivity Thermal Conductivity तीसरी Property यहाँ पे लिखी जा सकती है, Refractive Index Refractive Index तो यह सारी Properties अगर Same है, हर डारेक्शन में तो Isotropy Different है तो Same क्या बोलेंगे हम लोग जल्दी से चिपका दो इसको जल्दी से चिपकाओ चिपका दिया अब बढ़ते हैं कि बड़ा Important Question बनता है मैं रच कर रहा हम गई बड़ा Important Question बन जाता है यहांसे एक टाइप है Types of Crystalline Solid डेपर में पुछा जाता है आपसे Types of Crystalline Solid की Crystalline Solid के टाइप बताईए Types of Crystalline Solid तो Crystalline Solid चार्ट तरह के होते हैं और सिंपली आप लोग उसे कैसे याज रख सकते हो IMCM करके IMCM याद रहे है गारा IMCM इनका मतलब क्या होता है I का मतलब होता है Ionic Solid Ionic Solid M का मतलब होता है Metallic Solid Metallic Solid C का मतलब होता है Covalent Solid M And M का मतलब होता है Molecular Solid Molecular Solid यह क्या टाइक होता है याद अपने Ionic Solid Metallic Solid Covalent Solid Molecular Solid अब सबसे पहला कोशन जो कुछा जा सकता है वो कुछा जा सकता है कि इनके Constituent Particle कौन से है इनको बनाया किस से जाता है Ionic Solid किस से बनेगा Obviously Ionic है तो Ion से मिलके बनेगा किस से मिलके बनेगा Ion से Ion से और Ion दो तरह के होते है Ion Ion अब बात करते है Metallic Solid की Metallic Solid किस से मिलके बनेगा Metals की सबसे खास बात क्यों होती है कि उनमें से बिजली बहुत अच्छे से पास होती है और वो किस वज़े से पास होती है Electrons की वज़े से तो बहुत रादे Electrons होते है C of Electrons C of Electrons और एक दो Positively Charged Hole होते है और वो Positive Charged Hole को क्या बहुते है Positive Kernel मेरा पर समझपारण जैसे यह है आपके पास Solid, Metallic Solid उसके पास बहुत जादा Electrons होंगे बहुत ही जादा हग से भी जादा Electrons, Electrons, Electrons बड़े बड़े होंगे और बीच में कहीं Positively Charged Hole हो सकता है उस Positively Charged Hole को क्या बोलेंगे Positive Kernel बोलने वाले है आगे बढ़िए Covenant Solid किससे मिलके बने गा? Covenant Solid हमेशा मिलके बनने वाला है Atoms से Atoms से Molecular Solid किससे मिलके बनेगा? Molecules से Simple Molecules बहुत तरह के Molecules होते है Molecules से मिलके बनेगा अगला इनकी Binding Force कौनसी है इनको ऐसी कौनसी Force है जो उसको जोड के रखती है तो याद रहे खाए Covenant Core Mint Molecular Soled में कौन सा बन रहेगा? Molecular booked अब मॉलेकुलर बॉंड के कहीं टाइप होते हैं लाइक मैं पहले नमर पे बात करूं वैंडर बोल फोर्स यह इतना इंप्टन नहीं है यह ज्यादा ध्यान नहीं दे रहाँ यह मतलब कर लेंगे लावंध क्लास को टोपी गए वैंडर बोल फोर्स हो गई हमारे पास या फि इसके लावा हाइडरोजिन बॉंड यह सब पेटर में जो कोशिन बंगता है इनकी लेक्रिकल कंड़्स्टिविकी से लेटर किलिमें से बिजली पास होगी या नहीं होगी तो यहाद रखिए सब भी इंसुलेटर होते हैं यह भी इंसुलेटर होता है और यह भी दूटर होते हैं बहुत अरुट寺टर होती है सब्सक्राइड प VitamilicM essas बढ़ा इंसुलेटर इंसुलेट्रियु इंस सोल 친 इंसुलेटर इन सॉलिट स्क्रिट बट, conductor in molten state, conductor in molten state, या solid state में तो यह कह रहते हैं, insulator रहते हैं, मतलब, अगर माहला आपको पस नमक है, वो solid state में है, तो उसमें से बिखली pass नहीं होगी, बट अगर आप नमक को melt कर दो, बिख ला दो, या उसका aqueous solution लोड तब उसमें से current pass करा के देखो, तो वो pass हो जाता है, metallic solid अच्छी conductor है, covalent solid, insulator होते हैं, but can be conductor, can be conductor, example की बात करने, तो कौन बन सकता है, conductor, graphite बन सकता है, graphite एक connector है, पता होगा सबको, यह बात है, एक दो example जरूर करने चाहिए आपको, like ionic solid की example क्या हो सकते है, NACL, KACL, metal, non-metal today ने तो ionic solid बनेगा, metallic solid के example iron, aluminium, copper, covalent solid के बहुत जादा example बन सकते हैं, diamond है ना, बड़ा famous example है, graphite, quartz, बहुत जादा bond होते हैं, मैं आपको बात करूँ, covalent bond बहुत जादा बनता है, और molecular solid के example क्या बन सकते हैं, I2, P4, S8, इस तरह से, बहुत जादा बना सकते हैं, आप लोग molecular solid के लिए, तो यह है, इसको जर्दी से चपकाऊं और फिर हम लोग बढ़ते हैं, आगे, इस चप्टू का बहुत बड़ा portion जो है, वो cover कर रखा है, Chris ने, एक topic आता है, जिसे हम लोग बोलते हैं, space lattice, space lattice, unit cell, and lattice point, बहुत बड़ा portion आप जो इसे ने cover कर रखा है, अब एक एक चीज़ का मतलब समझते हैं, सबसे पाले हम लोग बात करते हैं, space lattice किसे कहेंगे, simple definition होती है space lattice की, 3D arrangement of constituent particles, of constituent particles, simple definition है, कि आपनों constituent particles को, constituent particles means atom, ion, molecules को arrange कर देना है 3D में, 3D dimension में, या 3D direction में, अब 3D कुछ ऐसे बना सकते हैं, यह हमारा x-axis होगा, यह होगा y-axis, और यह होगा z-axis, लिए रहे, आप आप लोग पार्टिकल गाओ देखो, कुछ इस तरह से आप बना सकते हैं, यहां पर आप लोग एक cube बना सकते हो, simple, हैगी नहीं, इस तरह से बना दिया बिटर दिया आपने, कि इस तरह से, एस तरह से, ठीके इनको बना दिया, अब च्या ह binnen our हरे लाएं घुड़ को बिच वाले फोंट लो यहां के बीच वाले पोइंट यहांपे इसका यहां पर फो ने प्लाना हाँ उन्या अब क्या आपना आपने c 안들 ऐसे अब नेर्डी है रड़ी यह बनेगा ऐसे मदेगा सिमिरल्ली इसको बना दोगे ऐसे रट वब शो स्ब्नावे से भीया इस तरह से बनाखे अब क्या करो सबसे बार वाले point से इच्छे जहां पे मिलें हैं महा पे एक SERPALSA बनाओगे सबसे बाहर वाले point से को चुछ शोटे चोटे पार्टिकल्स को अरेंज करें। इसे space lattice बहुन लेगे, अब यहां भी वर्ड आपता है सर्य योनिट सेल, योनिट सेल क्या हसता है, smallest but complete portion, but complete portion which repeat over and again, which repeat over and again to make space lattice, over and again to make space lattice. यह बहुत चोटा सा portion है, जो बार-बार repeat होगा, और बार-बार repeat होगे क्या मना देगा, space lattice मना देगा, मैं आपको एक simple बास संदाता हूँ, unit cell is like a room, जैसे कमरा होता न, वैसे unit cell होता है, and space lattice is like a building, तो जैसे एक room बार-बार repeat होता रहता है, बार-बार बनता जाए बनता जाए पूरी building खड़ी हो सकती है, वैसे एक unit cell बार-बार repeat होता रहे होता रहे, तो पूरी space lattice खड़ी हो सकती है, अगर आपको कोई बोलने कि यहाँ पर इस unit cell को दिखाऊ तो बैटा दी, यह रहा unit cell, यह रहा unit cell, simply, इस तरह से आप लोग इस unit cell को भी दिखा सकते हो, यह रहा, repeat कर तो वह चोड़ा portion जो बार-बार repeat हो रहा, बार-बार repeat होके वह क्या बनादेगा, बार-बार repeat होके वह क्या बनाएगा बटा जी, space lattice बनाएगा, उसे हम लोग unit cell करते है, अब lattice point किसे गाते है, यह सुन में आए, एक कमरा, unit cell, एक building, space lattice, अब lattice point किसे गएगे, वह जो किंटे लगती है, वो जो rate बजरी लगती है ना बनाने में, वो, lattice point क्या होगता है, constituent particles, constituent particles, used to make space lattice, used to make space lattice, यह वो चोटे-चोटे particles हैं, जो बार-बार repeat होंगे, ठीक है, जैसी यह जो particles है, इन particles को, देखो, इस पूरे arrangement को क्या कह दाएगा, इस पूरे arrangement को बोले जाएगा, space lattice, इसको क्या बोला जाएगा, यह जो छोटा का कमरा है, इस कमरे को बोला जाएगा, बैटा जी, unit cell, and यह जो particles लगाए है, इन particles को बोला जाता है, lattice point, अच्छा, एक चीज़ और रुकतादू, space lattice का एक और नाम बड़ा famous रहता है, और उस नाम को बोलते हैं, हम लोग crystal lattice, crystal lattice lattice भी इसका बहुत ही जादा famous नाम है, clear होता है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, तो आप से unit cell बनाने को बोलते जाए, unit cell, unit cell आप लोग किस तरह से बना सकते हो, कुछ इस तरह से बना सकते हो, यह unit cell होता है, इस तरह से, simple, बहुत ही अधा, यह जाए, ठीक है, अगर आपा कैसे दाता है, देखे, unit cell के 6 parameter होते हैं, कौन कौन से, एक तो तो यह edge length, edge length, edge length, edge length को calculate किया दाता है बेटा जी, A, B and C में, ठीक है, यह जैसे यह, यह edge की जो length होगी, यह होगी A, यह edge की जो length होगी, यह होगी B, और यह edge की जो length होगी, यह होगी C, similarly यहाँ पे axial angle भी ह होते है, axial angle भी होते है, and angle को represent K लगता है, alpha, beta and gamma से, जैसे A और B के बीच में जो angle है, alpha, B और C के बीच में जो angle है, beta, and C और A के बीच में जो angle होता है, वो gamma होता है, इन arrangement को, इन parameters को arrange करके, चोधा type के crystal system बनाए जा सकते हैं, 14 types of crystal system बनाए जा सकते हैं, ठीक है, और यह चोधा चोधा तरह के crystal system बनाए एक भाई साम ने, जिनको हुनों बोलते है, previous, previous reticies ने बोला जाता है, ठीक है, 14 तरह के crystal system बनते है, and actual में यह आपने है, seven type of crystal system की form में, seven type of crystal system, और यह बनाए किसने, ब्रेवियस में, जैसे मैं बात कुरूं, आज कर जितने में भी होते हैं, दो, त पुराना टाइम ऐसा नहीं होता था, पुराना टाइम में क्या होता था, कि दर्जनों के साथ से बात होते हैं, बही किसके कितने बेवियर दर्जन है, वो मेरे दो दर्जन है, इस तरह से बात होते थी, तो ब्रेवियस भी पुराने जमाने के थे, तो इमके 7 बच्चे थे, ठीक है इतने बच्चे थे साथ 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7 फोकस करना इसको याद अपनी की ट्रिक क्या रख सब्सक्राइब लो CT उर्मिला CT उर्मिला को मारता है शोर लिस से रेटेड कोशन बनेगा रोहित त्रिवेदी CT उर्मिला को मारता है रोहित त्रिवेदी कैसे यह C, T, O, M, H, R, O, P, R, I यह हो गया CT उर्मिला को मारता है रोहित त्रिवेदी C का मतलब क्या है बेटेड है यहाँ पे C का मतलब होता है क्यूबिक P का मतलब होता है टेट्रागोनल क्या बहुलेंगे T को टेट्रागोनल O का मतलब होता है ओर्थो रोम्बिक M का मतलब होता है मोनो क्लिनिक H का मतलब होता है हेक्सागोनल हेक्सागोनल RHO का मतलब होता है रोम्बो हैडरल रोम्बो हैडरल एंट्यार आइकम पर होता है, tri-cleaning इस तरह से हमारे पास ये साथ तरह के एक्षिल लेंफ से रिलेटेंड एक्षिल लेंफ और सबस्क्राइब वह बड़ा बेट नहीं सो चोटे को तो Wagum मौते मॉंठ रोध आंखों के तारे होते हैं notify उत्री पॉने इसमें सब कुछ equal है इसमें कुछ equal नहीं है अगली बात करो अगले वाले में क्या होगा आप एक कम कर दोगे इसमें सब कुछ equal है इसमें कुछ equal नहीं है फिर आपने एक कम किया एक और कम किया फिर रिवर्स गेल लगाया यह यहां पर यह यहां पर और यह यहां पर लगा दिया अगे बड़ यह एंगल की बात करते हैं अब बड़े वाला बेटा श्रीव बेटा सब कुछ equal करेगा यह क्या बोलेगा अलफा इस गोल टू बीटा इस गोल टू गामा इस गोल टू 90 डिग्री और यहां पर कुछ भी इकवल नहीं है तो यह क्या बोलेगा अलफा इस नोट इकवल टू बीटा इसगुल टू गामा इसगोल टू 90 डि अप्किर था होगए अब ठीक है फर्स्ट लाख वालक्स सम तो क्लिर होगया अब इसमें पहले धिक इसस कहब करते हैं अगल के अलपा इसगोल कुछ घू किवल टू बीटा इसगल Скिल तू गामा क्वल टो 90 डिग बेड़या थो है घ्र सब्सक्राइखेखाथ अलग हो छुकह सो हो दिए इपमाटी बेटा तो आलग होगा गामा अलग हो गया बारी लेगे आलफा की मुझे पर्टी में मिलाओ तो वह क्या कही आ जा भाई तुम यह आज़ा आलफा इस गोल डू गामा बहाश किसके साथ सर लाष्टा का हमे पते हा उल्ता होगा अब समझो सबसे कर लोग हुआ I Myself तो न्युल्स सब्सक्रिद के साथ है पार किसका रहाए की लग आलफा की यह क्या अइस से साथ निकाल ली है s जिस से एक पुछाजा सकता है सबसे फैमस पुछाल आज सकता है Most Symmetrical crystal system कौन सा है कौन सा ऐसा Crystal system में जिस में सब कुछ बरापर है That Is Cubic Cubic is Most Symmetrical crystal system ठीक है यह सबसे Symmetrical crystal system रहता है एंड ट्राइक लेकिन क्या होता है बुली most unisymmetrical crystal system यह सबसे आनल सिमेट्रिकल क्रिस्टल सिस्टम होता है तिलेर हो गई बाग इस तरह से आगे बढ़ते हैं यह तो बात होगी क्रिस्टल सिस्टम की बेवेस रैटिस की आगे बढ़ी बेटर दी आगे हमारा टोपिक बनता है आई होग चिपका दिया होगा चिपका जल दी से इसको पॉर तो यूनिटसल की बात करें हैं लोग यूनिटसल किसे करते हैं यूनिटसल किसे कहा जाएगा smallest but complete portion but complete portion which repeated which repeated over and again over and again to make space lattice to make space lattice so that है हम लोग क्या बना सके space lattice बना सके अभी यूनिटसल के दो टाइप होते हैं कौन कौन से होते हैं यूनिटसल के वो दो टाइप सबसे पहला परिमीटिव यूनिटसल आप दोसरा हमारे पास होता है नोन परिमीटिव यूनिटसल नो is प्रमिटिव उन्ट सेल और नोन प्रमिटिव उन्ट सेल किसे कहेंगे in which particles constitute particles are present only at corners जिसमें particles शिर्फ कहां पर present होंगे सिर्फ corners पर present होंगे और नोन प्रमिटिव उन्ट सेल किसे as well as at some other position at some other positions देखिए पर्मिटिव उन्ट सेल किसे कहां जाएगे इसमें particle सिर्फ corner पर होंगे उन्ट सेल कुछ इस तरह से बना से हम लोग इस तरह से बनाया जाता है इस तरह से और corner समझे रहना को ने यह इसमें particle इसमें कोड़नर के अलावा कहीं और भी हो सकते हैं जैसे समझेए यह एक यूनिक सेल है यह एक यूनिक सेल हैं तो पार्टिकल्स कहां होगे। कौर्न ऑछ स्झ मॉले हम इस जा जिस में, बु कहां होंगे। कहक भिन हो सकते हैं। पर्मिटिव के एक टाइप होते हैं। पर्मिटिव का एक टाइप होता है जिसे वह बोग भोलते हैं कि अ सी spring a कम अबरी हाँ पर है सिंपल क्यूबिक यूनिसेट और नॉन परमीटिव के कहीं टाइब होते हैं बट उनमें से इंपोर्टन मैं पहले ही बताता करूँ आपको एक होता है यहीं है इप के सिंपल कूलिक क्या रहेगी। अच्छा, FCC की फूर्फर्म क्या रहेगी? Face, Center, Cubic, Unicep. Face, Center, Cubic, Unicep. उसके बाद पर ये FCC के बाद हम लोग बढ़ते हैं, ECC. ECC की फूर्फर्म उत्ती है, Edge, Center, Cubic, Unicep. Edge, Center, Cubic, Unicep. और लाइस हमारे पास होता है, ECC. ECC की फूर्फर्म उत्ती है बटा दी, And, Center, Cubic, Unicep. And, Center, Cubic, Unicep. ये 5 तरह की Unicep. जो हमने डिस्कस करने हैं, बट रिपीट कर दे रहाँ, Important ये तीन ही हैं. देखे, अगर आप डिफाइन करोगी, किस तरह से डिफाइन करोगी इनको, Particles are present only at Corners, इसमें सिर्फ कहाँ पर होंगे, Corners पर होंगे, इसमें कहाँ पर होंगे, बट रिपीट की, Corner, Plus, नाम पर चलो, Body Center, तो Body Center, Body के Center में होंगे, इसमें कहाँ पर होंगे, Corner, Plus, एक्सिस ही है, यानि कि प्लस में कहाँ पर होंगे, Face Center पर भी होंगे, Face Center, इसमें कहाँ पर होंगे, Corner, प्लस, एक्सेंटर है इसका नाम, तो, एक्सेंटर पर भी होंगे, कि लिए, And Center है, तो इसमें कहाँ पर होंगे, Corner, Plus, And Center, and center and center कहीं सारी नाम से famous है and center को हुआ लोग क्या भी बोल सकते हैं जब भी and center लिखा जाए तो समझ चाना front facing ends front facing to opposite face ऐसे लिख सकते हैं लोग to opposite face या फिर लिखा सकता है alternate face alternate face यह मतलब 20 का बनाय जा सकता है अब समझीए unit cell है सारे के सारे के पहले में unit cell बना दो unit cell होंगे तो unit cell इस तरह से बनाय जा सकते हैं इस तरह से यह भी unit cell है भी आप यह भी एक unit cell है clear रहना यह भी एक unit cell है ये भी एक इन्ट सेल है ये उन्ट सेल तो इच तरह से खुनतेुकिय् illnesses अब एक चीनम आब को बताकर रटा हूं कि कोई बी इन्ट सेल हो उसमें particles कहा पे होंगे ही होंगे, particles बेटा जी उसमें होंगे उसमें वाले हैं corners पे तो कोई भी उन से पार्टिकल्स बना दो corners पे यह बना दिया से हुने corners पे कि इस तरह से लोग corners पे लगा सकते हैं इस तरह से यह हमने corner लगा दिये और corner कितने होते हैं पता हूँ corner होते हैं एट एट corner होते हैं और उनको contribution कितने होता है 1 by 8 कैसे होता है बेटे जब किसी भी एट corner जैसे आप इस room में हो ठीक है इसके कितने corner होंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 clear है एट corner होते हैं अब आप किसी भी एक corner की बात कर लो किसी भी एक corner की बात कर लो आपने एक corner पर particle को लोगा लिया मान लो उस corner के आपने आर पर एक football करती है उस corner के आर पर football करती है और imagine करो कि यहां पर हर जगे इस तरह के कमरे बने हैं हर जगे इस तरह के कमरे बने हैं confused मत हो ना तो वह जो football हो कितने rooms के साथ टच होगी एक 2 3 4 5 6 7 और ऐसे उस तरफ 8 8 रूंस के साथ टच होगी ठीक है मैं बोस्टिस करूंगा हो कि separate video बनाओ जिसमें आपको जाला practical form में समझाओं अब इसको ऐसे है रखो कि जो corners होते है ना उनको contribution होता है 1 by 8 मतलब 1 के 8 हिससे हो जाते है तो यह हर इंदेगा पर होगा 8 इन्टु 1 by 8 8arbeiten to 1 by 8एक कर आशा सकते है रहेगा अब अगळी बात यो आपसे पुचिफि जाएगी अभी जी दाएगी ब्स आपस जाते हैं यह एक के सेंटर होता अब फेस की बात कर लो फेस जैसे लुड़ों की विट्टी होते हैं यह उपर वाला फेस यह निचे वाले फेस का सेंटर यह पिछे वाले फेस का सेंटर यह आगे वाले फेस का सेंटर यह दाएं वाले दलत बोल दिया यह दाएं और यह बाएं इस तरह से कितने फेस होगे ट कितने रूस में touch हो सकती है एक किसर approach से यानीजी एक के दो बात करते हैं कि एदने होते हैं यूल यह ताड़ हिए यह ईतों कि होती है 12 एक दो तीन चार है पांच चे साथ आठ नूं दस बारा करके दिखा रहो यह ऐसे एक दो तीन चार पांच चे सार आठ नूं दस बारा कितन blir पार रेट का का कॉंट्रिबूशन कितना होगा आप कोई भी कैज लो मालनो ये कैज है मैंने इसके आताफ फूटबोल कर दी बिल्कुल बिल्कुल सेंटर सेंटर मेंने आतार फूटबोल कर दी ये कितने रूमस में टाच हो सकती है अप करो एक दो तीन चा मैं रिपीट करों अभी के लिए याद रोखो जो मैं बोल रहा हूं तैक्टिकर्दी समझा दूंगा और बहुत अच्छे से टैक्टिकर्वेब में समझा दूंगा अभी क्यों नहीं समझा रहे हैं सर देखो रड़ा वन शोट है तो बहुत फास्ट भी हमें इसको कंप्लीट करना है ठीक है और यहां से कर दीजिए पार्टिकल्स यहां से आगया वन यहां से करो कितने आगे टू यहां से करो कितने पार्टिकल्स आगे थ्री यहां से करो पार्टिकल्स कितने आगे फोर यहां से करना सिंपल आ हो कितने आ जाएंगे इस तरह से नंबर ओफ एटम्स निकाल ले जासकते है यह नम्रों पार्टिकल्स हम लोग कह सकते हैं अब एक जुरूरी बात में बताता चलता हूं आपको देखिए जुरूरी बात क्या है यह लिख लेना अभी के अभी लिख लेना बहुत ज्यादा इंपोर्टन बाता हूं अच्छा नुमेरिकल के लिए मैं सेपरेट वीडिय इसमें एक होता है 4R by root 3 यह जट याद रखेना अभी के अभी बाकी जादा कुछ आता है एक सेसी में होता है एक गलता नहीं गोर रहा हूं यह से गोर रहा हूं अच्छा यह तो किसका रिलेशन है रिलेशन बिट्विन एज लेंथ और रिडियस का एक रिलेशन आप से पुछा राता है एज लेंथ और डायमिटर का अभी आप सब को बताऊगा डायमिटर के अथर डबल ओफ रिडियस तो यहां से क्या हो जाएगा एज उकल टू डी यहा जाएगा एज बल टू पुट करदा ना डी कितना जट्टू बार तो बस पूट कर दो तो यह क्या देगा 2D by root 3 यह कितना देगा A is equal to 2D by root 2 सर यह दुमनों भी गलाओ यह दुमनों भी गलाओ बेटे यह दुमनों हाई नहीं यह book में भी नहीं है अभी बात करते हैं कि इनकी packing percentage जाहू भी सिंपल क्यूबिक की packing percentage होती है 52.4% ठीक है और body centered क्यूबिक की packing percentage होती है 68% अगर आप से पुछाज है percentage of unoccupied space unoccupied space की percentage बताईए बता सकते हैं नहीं चासकते हैं बहिया जो area packed हो चुका हुआ उसके लावा जो बच गया वह unoccupied space होगा like अगर मैं नहीं बात करता हूं तो यह हो जाना चाहिए 47.6% यह हो जाना चाहिए 34% और यह हो जाना चाहिए 26% ठीक है एक चीज़ आप से कुछ चीज़ आसके packing fraction पता ना fraction में और percentage में क्या difference होता है percentage में हम लोग 100 से multiply रखते हैं उसमें नहीं करते सिंपल तो यहाएगा 0.524 fraction यहाएगी 0.68 यहाएगा 0.74 आप सब मेरा point समझ रहे हो कि packing percentage का मतलब क्या होता है ठीक है समझ यह प्रसेंटेज को अगर मैं simply लिखना चाहूं तो क्या होगी प्रसेंटेज इस इस दा प्रसेंटेज ओफ टोटल स्पेस ओक्युपाइड बाइदर स्पेर्स बाइदर स्पेर्स इनर यूनिट से ठीक है मतलब आपको कोई बोले प्रसेंटेज निकाड लोगे प्रसेंटेज और सिर स्पेर्स या एटंटम संथ ऐसे नहीं वर्यमाव अश्पेर और फोल्यम pastor कि यूद्ध वॉल्यम एफ योनिट सेल और प्रेंटेज अपिन निकाल लेंगे इंटेमें 100 आएगा ये रखता है पैकिन प्रेंटेज निकालने का फोल्मा। स्पेर यानि आटम जैसे सिंपल क्यूबिक में एक आटम आया था, 40 सेंटेट क्यूबिक में दो आटम आये थे, 40 सेंटेट क्यूबिक में यहां पर 3 नहीं आएगा यहां पर आएगा एक्ट्विक में 4, so sorry for that, 4 आना चाहिए, ठीक है, तो इस तरह से पैकिंग, परसेंटेज केल्कुलेट के जाती है, आगे बढ़ते हैं, आगे बात होती हैं इनके टाइप्स के, what do you mean by, आपसे पुछा जाता है, आपसे पुछा जाता है, what do you mean by close back structure, समझें, आपसे पुछा गया, क्या पुछा गया, what do you mean by, by close back structure, close back structure का मतलब क्या होता है, close packing का मतलब होता है, पास पास packing करना, मैं आपको दो एक्सांपल देरा हूँ, जैसे आपके पास एक packing है ये, ठीक है, और दूसरी packing है ये, और मैं आपसे पुछता हूँ, इन दोनों में से कौन से packing जाता अच्छी है, इन में से कौन से जाधा packing है अच्छी है, ओपिसली आप बोलोगे, इस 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 इ जब कंच ऐसे बिंगें से कम जग़ खाले दे कभी आप पैकिंग करते हो तो कुछ इस तरह सी पैकिंग हुगती है कि ज्यादा से ज्यादा जग़ बरा जा सके और कम से कम जग़ आपके खाली बचे यहां फिर दो नई टम निकलके आती हैं फिर्स्ट कोर्डिनेशन नमबर लचनेंट अचरय कंऔस स्कूस्पाइस हैता अखे और overwhelm सै ऩकर कोर्दिने क्या न्हें भाण करें आम सकता है इस लाखे का जींद और कमकिए न्हें आफ्टीलएं ने वाणिसर्म कोदीने क्कॉर्टीसर्वन आफ往 फ्ला या है इस स्लबें आप जलै मी इक है यह मारे पास है a यह है b यह है s, यह है b, यह है e, यह है f, यह है j, यह है h, यह है i, यह है j मैं को बहुतना अ क्योंब किटना तो आप आपकेङ़ केजित ऐ कहन को qq करहffee है एक को cooled N Алख को वहाँ को टुछ को principles करना होता है यहां से एक नाइट और मिकल क्यात्ती है वॉइड और इंटर्स्टिशियल साइट इंटर्स्टिशियल साइट या इंटर्स्टिशियल स्पेस क्या मतलब तभी वॉइड का या इंटर्स्टिशियल साइट का देख्या आप स्पेर्स को कभी भी पैक कर दिए कितने मर्जी अच्छे तरह से पैक कर दिए कुछ ना यह प्रेट कर दिया अब जब रेकिया कुछ ना कुछ जगा खाली बची है इस खाली जगा को युमनों क्या करते हैं वोई शिंपली डिफाइन कर सकते हैं लोग एंप्टी स्पेस कि रिमेंज कि बिट्विन दी स्पेयर आफ्टर दी बिट्विन दी तेयर आफ्टर दी पैकिंग ओब दी स्फेर आफ्टर दी पैकिंग ओब दी स्फेर स्फेर को पैक्स लड़ने यह बाद उनके बीट में जो खाली जगा बचेगी उस खाली जगा को हम लोगे वोड या इंट्रेस्टिशियल साइट अगला हमारा इंपोर्टन टॉपिक बनता है टा इस पैकिंग का दूसरा नाम होता है लिन्यर क्लोज पैकिंग इसका दूसरा नाम क्या हुआ हुआ है लिन्यर क्लोज पैकिंग भी हुआ करता है लिनियर क्लोज पैकिंग क्यों बोलते हैं इसे बैटे दूसरा यहां पर कोर्डिनेशन नम्बर कितना होता है अब जैक है कि यह कितने स्पेर को टक्स कर रहा है एक और दो तो similarly ये एक स्पेर एक इतने स्पेर को टाच करा आज दो को, तो कोर्डिश नेमर 2 होगा, अच्छा यहां पर कोणनर वाले चेक नहीं करते हैं, कभी हम जब हम एक कोणनर वाले को निकाल हो तो कोर्नर वाले को चेक नहीं किया करते हैं, अब हम करते हैं क्लोस प्रकेंगे 2D, 2 क्भूडी मतलब दो डामींशं में चलना आपने डो डा मचЯन में चलना आपने डोड आइकस में कुछ अपने remote कि कुछ आपे और हमाना है ऐन मने चैक का बने प्रियर ईक्ट कोफ़ना हमाने क्सच मीं लगा दी और अगली लेयर यहां तो आगे से स्टार्ट कर रहे हो यहां फिर पीछे से स्टार्ट कर रहे हो तो आपकी क्लोस पैकिंग हो जाएगी हैक्सागर्नल क्लोस पैकिंग अब इसको स्केर क्यों बोलते हैं जैसे आप इसको चैक करो यह कितने स्केर को टच कर रहा है ए एक, दो, है तीन, चार यह चार पो कॉदर है कर रहा है यह तो इसका कॉद्र को तने क्राइब कर रहा है 1, 2, 3, 4, 5 and 6 इस 6 फिर पर बच कर ला है तो यहाँ पर इसका coordination number कितना होगा यादर की, इसका coordination number कितना होने वाला है 6, इसका coordination number कितना होने वाला है 4, ठीके और यहाँ पर इस square type ही बन गया सवज़े से इसकानाब square close packing हो रही क्लोज पैकिंग इंग 3D जो सबसे इंपोर्टन भी है ठीक है तो 3D में क्या होगा आप 7 स्पेर के एक लिए रगाओगे 7 के उपड़ फिर 3 फिर 7 फिर 3 अगर आप 3 रिखाई देर हो यह सिद्धे 3 है एक डारेक्शन में जा रहे है जो ठीक है और इसमें क्या होगा सेवन सिद्धे 3 उन्टे 3 साथ सिद्धे 3 उन्टे 3 साथ इस तरह से पैकिंग होगी अभी सर यह क्या बोल रही है अगर हम साथ को सभी साथ को ए बोल दे ए ए यहां पर भी साथ को मोग क्या बोल देते हैं ए ए ए और तीन को क्या यह जो सिद्धे 3 नहीं बोल देते हैं बी यहां पर जितने सिद्धे 3 नहीं बोल देते हैं वी उल्टे 3 को मोग बोल देते हैं सी तो इसमें इस क्लोश पैकिंग को क्या बोल जाएगा ए बी ए बी ए यहां कि अगर आप चेक कर पा रहे हो तो इस पैटिंग का नाम होगा ए बी-सी ए बी-सी एब आइम पाइक किरे लो बेल रहे समझ यह कि इस पैकिंग में यह हमारे पास फॉर्ष यह प्रस्ट है यह सैक्ट इप्स्र्ड प्र से जब ऐस्ए यह से अि本当 है यह से है महारे पास आप चेकेश्य जो फर्ष्ट लेर मिलती जूलती किस लेर से है फोर्ट से यह ऐसे इसके टाच होगी फास्ट लेर टिकली अलाइद इस अंसले इन फोर्थ यहां पिचंड करों से फ़र्ष्ट यह प्रिंट जो थी पिफ्ट से सब्सक्राइब करते कहें इस नमा फिफिग साथं है पकूल ढोली सकते हो फोस्त लेज़ नायंड इस फिफ्थ लाइस फिफ्थ लिए हिव on इस बेसे कोड़र बनता है आगे के समझ इए example कैसे आध़ने है इसमें जानू मांगे मोर क्या मांगे रहरे है जानूं expensive metal expensive metal बोले तो platinum sono canadhi platinum gold and silver जानू मांगे मोर platinum gold and silver और हम लोग क्या वो रहेंगे, नहीं देंगे प्लैटनम, गोल्ड्ट सहन और चाहजे सब कुछ बहों नहीं देंगे आगे बढ़िए आगे हमें निकालना रहता है इसका ज्चों को व्हला कई जै debates को ज Southwest चेक करो तो जैसे आपको इस square का coordination बर निकालना है, 6 तो इसके round में लगें है, तिनस को पर से touch करेंगे, तिनस को लिचे से touch करेंगे, तो इसका coordination बर कितना हो जाएगा, इसका coordination बर भी हो जाएगा, या 12, यह similarity हो गई, यह hexagonal ट्रोल प्रोल प्रेकिंग में और क्यों फिर्ल प्रेकिंग में एक similarity है, पेकिंग प्रसेंटेज आईए इसकी भी 74 प्रसेंट एक बात आता चलूं CCP को FCC बोल दिया जाता है CCP जो है एक तरह से SEC type की arrangement है तो यह है close packing के तीन टाइप जल्दे से चिपका लो उनको जल्दे चिपका अभी हम लोग बात करते हैं वोईड के टाइप्स की ठीक है तो पेटा जी तीन तरह के वोईड बड़े फेमस रहते हैं सबसे कहले हमारे पास है त्राइपो इंश्टर मारे पास टेटराइडरव वोईड कि ए लासट था हमारे पास ओक्टेश सफिरल यह दोतो हैं कि बीत्वीच है Salzford देखल फैरी और चार स्पेर में क्या होगा तीन स्पेर एक लेयर में होगे और जो अगले स्पेर है जो फॉर्ट स्पेर होगा वो नैक्स्ट लेयर में होगा यहां पर आप लोग लिग सकते व कोर्डिएशन नुमर फॉर अपटए दूगो मौईर क्या प्ता है फॉर्म इस तरह से आप लोग लगाने वाले हो six sphere, तीन एक layer में और अगर तीन दूसरी layer में, ठीक है, इस तरह से बेटरी आप लोग इन sphere को arrange करने वाले हो, इस तरह से आपने इनको arrange करती है, तीन नीचली sphere में, तीन sphere नीचे वाली layer में और next री जोंगे वो अपड़ layer में होंगे, आ इसका कोडिनेशन नमर होगा 6 याद अड़िए इसका कोडिनेशन नमर रहेगा 6 रहेगा important point को है जाद तर हमारे जो question बनते हैं वह बनते हैं tetrahedral से related octahedral से related आपसे पुछा जाता है what is the relation between number of atoms and octahedral or tetrahedral आपसे पुछा जाता है समझे मान के तलो हम number of atoms बोल देते हैं number of atoms हम लोगों नहीं बोल दिया n तो number of octahedral word कितने होंगे याद अफना यहाँ पर वैसे calculation करते हैं हम लोग बट मैं उसमें भी नहीं जाओंगा चुकि इंपोर्डर में नहीं हो number of octahedral word कितने होंगे अगर तुम लोग बोल लोगे देखो अगर किसी भी टोपिक को तुम लोग बोल लोगे ना सर यह हमें फुल लीक में समझने तो कमेंटे में कर देना मैं फॉर शोर उस टोपिक पे ज्यादा लेंथी वीडियो बनातुकें तो इस्तर में और में एक में बनाते हो मं लया यहां फे जोब लिखिए नमशक आते हैं उसमें लाए पार्टिकल्स कितने होंगे एक लिखिए थैंडर कुछ कितने होंगी जैसे मांत पास प्छलिपली अफ्छिं को नयातने इसे बिदा हमारे कास BCC, BCC में नम्मर अ पार्टिकल 2 होते हैं, ओक्ता है अगली बात आजाते है, FCC की या CCP की, तो FCC में नम्मर अ पार्टिकल 4 होते हैं, नम्मर अ अ अगली बात है, है एक सिपी ऐसी वी मैं नमगों पार्टिकर यार अगना सिक्स होते हैं भी है तो अप्टाइडल वोइड होंगे अप्टाइडल वोइड बेडर दी जिस होंगे अड़ टाइडल वोइड ओवियसलिए इसके डबल हो जाएंगे इस तरह से एक परसेंटेज मैंने आपको बता नेक्स्ट जो होता है हमारे पास वो हमारे पास होता है रेडियस रेश्यो रूर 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 रेडियस रेश्यो रेडियस रेश्यो रेडियस रेश्यो रेडियस रेडियस रेडिय radius of anion, radius of anion, तो याद रखिए radius ratio का formula क्या रहेगा हमेंचा, radius ratio का formula क्या रहेगा बिटर दी, r positive by r negative, clear, आगे बड़िये, पर टेबल होती है radius ratio की, बड़ी important रहती है यह table, याद कर भी पड़ेगे आपको, यहाँ पर हम लोग लिखते है radius ratio, radius ratio, radius ratio जोगेगा 0.155 से 0.225, 0.225 से लेकर 0.414, 0.414 से लेकर 0.732, 0.732 से लेकर 1, यह रखता है radius ratio, यहाँ से coordination मेर पुछा रखता है कि अगर इस range में आया है, तो coordination number कितना होगा, यहाँ पर 3, यह 4, यह 6, यह 8, ठीक है, इस तरह से बनता है, फिर आप से पुछा रहता है कि structure क्या होगा, अगर इस range में radius ratio आ रहे है, तो structure क्या होगा, इस range में radius ratio आ रहे है, तो structure बनेगा trigonal, अगर यह आ रहा है, तो इसे बोलते हैं tetrahedral, coordination number अगर 4 है, तो वो बनता है, tetrahedral, 6 बनता है, तो बेटा दी, octahedral, अगर 8 आता है, 8 को बोलते हैं, हम लोग BCC, ठीक है, फिर example की बात आती है, example की बड़ा important नहीं, लमपल से लेटले question बन सकता है, तो हम लोग example यह आ रहा सकते हैं, बसंती, बसंती, जानूं, नाचो, इन कुट्तों के सामने, बसंती, जानूं, नाचो, वैसे तो मना करता है, कुण, जो वीरू होता है, मना करता है, बड़ इसमें वोगरा बसंती, जानूं, नाचो, कुट्व के सामने, C.S. को लोग बोल रहे हैं, कुट्तों के सामने, और खुष कोन हो गया, गबर, ओ सांभा, कालिया, कालिया, यह यह जापन रहे हैंगे, बसंती, जानू, नाचो, तो पुद्तों के सामने ओ सांभा कालिया कालिया इस तरह से तो यह एक्जांपल होंगे वैसे आप खुछ से आधर से तुट की जूट नहीं है मुझे बहुत हो श्याधर मुरूट तो कर सकते हैं अच्छा देंसिटी से लेटिल बहुत निमेरिकल बन जाते हैं लिए कि यहां पर डी का मतलब होता है डी इस डेंसिटी कहीं जगा पर यह रो से भी डिनोट किया गया है इसको डेंसिटी जैड इस नंबर ओफ एक्टम्स अंड नंबर ओफ एक्टम्स अपी रिखवाए हैं मैंने बहीं अगर सिंपल क्यूब ही गवर्णुब तर डी सिसी है तो फ्सी सी है तो पोल है एंड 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 का मतलब होता है बेटा दी आउगाड़ो नंबर की वैल्यू कितनी रहती है बोलिज आउगाड़ो नंबर की वैल्यू होती है 6.022 इंटू टैनल सिंद पाल 2 3 and a means होता है एंजलेंघ एका मतलब यहां पर है एंजलेंघ यां सकती है ठीको में दिह हो सकती है अगर आपको आज़स नाइना में जी रिखते हो na जी ऍूसे पाहर यूइनन से यूपट भी यूद्त क्षिए तो है अगर यूद्थी आई-दी तो वह कि मैंने कि संटिमिटर में कैसे करोगी म scenario से अनन और Keнет के सेंटिमीटर में करने के लिए 100 से मल्टिक्लाई करते हैं तो यह आएगा 10 की पाघर माइनस 10 cm और यहाद आएगा 10 की पाघर माइनस 8 cm तो यह हो गया हमारे पास density, radius ratio लूघ्वी बटेकर numerical आएगे ज़िए ज्योनले इस टोपिक से ही सारे नमेरिकल बनेंगे इस से बहार नमेरिकल बनने के चांसिज नहीं होते हैं इस टोपिक को हम पढ़ें इससे पहले हमें पढ़ना पढ़ेगा आईडियल क्रिस्टल किसे कहते हैं या आईडियल सोलिड किसे कहा जाएगा आईडियल क्रिस्टल किसे कहा जाएगा दोज क्रिस्टल इन वीच चोंस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् रहें जैसे मैं एक solid बना रहा हूं मानके चली मैंने एक solid बनाया एंड मैं इसको नो ना इनिक मानके चला हूं मान लीजी ये particles हैं और ये particles लगे हुए हैं यहां पर सार अपनी जगा पर arranged हैं तो इसे मैं क्या बोलना है बेटा जी इसे हम लोग बोलेंगे ideal crystal now what is defect defect किसे कहा जाएगा या imperfection किसे कहा जाएगा any irregularity or deviation deviation का मतलब होता है change कर देना deviation in the arrangement of ideal crystal हमारे पास एक ideal crystal है ठीक है मान के चली ये crystal है हमारे पास जिसमें constant particle बिल्कुल अपनी position पे बने हुए हैं कि कि अब में सक्कूछ पंगे लेए इसके साथ क्छ पंगे लेघर है कुछ कम की जाँगे चीए उन्हीं को पंगे लेना भोल्ते number जम से कोई कए पर दिया कि है कि अब हम आजду कि यहां परegeंडों कि यहां पर कि ambition अब है hai को नहीं पार्टिकल की एंट्रिय आइडियल किसे कहते हैं तो पार्टिकल अपनी जगा पे बने रहें बट अपी क्या है पार्टिकल में डिश्टर्बेंस क्रियेट हुई है अच्छा देखिए जब कुछ जाता है तब एक डिफेक्ट राइज होता है विच इस नोन एज वक जैसे लोग यहांओ क्या बहुते हैं जैसे और जब कुछ बाहर से कोई चीज़ आती है तो इसे बोलते हैं इंटर्स्टिश्टश्य ज्याद रखियें, जो तीन तरह की defect होते हैं, जो अच्छा वैसे तीन तरह की निलता है, पहला होता है, एक होता है, एक होता है, हमारे पास point defect, एक होता है, हमारे पास line defect, point defect किसे करते हैं which arise which arise due to the irregularity irregularity of one point जो की एक point की irregularity की वज़े से arise होगा उसे में लोग बूलेंगे point defect and line defect किसे कहीँए हम लोग which arise जैसे आपके पास यह एक आइडियल किस्टल है इसमें पार्टिकल अपने जगह पे बने रहें यह है अब प्रिफेक्ट करने दो तरीके होते हैं कुछ कम कर देना या कुछ ज्यादा कर देना मांगी यह है या पिर कुछ यह इस तरह से हो जाएक एक फॉय्ट कम जीड़ा हुआ है तो इसे हम लोग क्या बोलेंगी पउयं डिफेक्ट बोलेंगी और नाइट उब जाफ हो गई जादे या पुरी पुरी नई लाइन की एंटरी हो जाए एक पूरी पूरी नहीं लाइन के एंट्री हो गई है, तो वो ideal नहीं रहा, वो non ideal हो चुका है, जब एक point के वाज़े से defect होगा, that is point defect, एक पूरी पूरी line के वाज़े से defect होगा, तो उसे हमों क्या बूलेंगे, line defect बूलेंगे, ठीक है, अब तीन तरह के defect होते हैं, बहुत famous, स defect, दूसरा होता है, non stoichiometric defect, और लास होता है, हमाले पास, impurity defect, impurity defect, ठीक है, सर से पहले हम लोग बात करें, stoichiometric defect क्या होता है, दोज defect, in which stoichiometry is not disturbed, stoichiometry is not disturbed, जिसमें stoichiometry को disturbed नहीं किया जाता, सर क्या मतलब बें stoichiometry का, in which ratio of cation and anion remain same, या number of cation and anion equal है, जिसमें cation का और anion का number equal रहे, उसे हम लोग बोलनेंगे stoichiometric defect, अब बात करते हैं, non stoichiometric defect कैसे कहेंगे, in which stoichiometry is disturbed, stoichiometry, जिसमें stoichiometry disturb हो जाए, देखो बैटे, जिसमें stoichiometry आप लोगों ने सुना होगा, बर्ड, ठीक है, stoichiometry, जिसमें number of cation equal ना रहे, number of anion के, आप देखोगे, हम करेंगे भी इनको explain भी करेंगे, तब जादा फिल आईगा, आपको जिसमें number of cation equal ना रहे, number of anions के, तो उसे हम लोग क्या करते हैं, नोन stoichiometric defect करते हैं, impurity defect किसे कहा जाएगा, which arises due to the addition of foreign impurities, यह defect कब राइज होगा, जब हम लोग, foreign impurities को add करेंगे, बाहर से कुछ impurities को add करेंगे, देखेंगे, तब इस काना impurity defect है, stoichiometric defect के type होते हैं, वो density defect, line defect, जो सबसे जादे important है, वो है, frankal defect, frankal defect, and short defect, यह बढ़ा famous है, बहुत जादे important है, frankal defect and short defect, non stoichiometric defect के भी type सबसे हैं, सबसे पहला हमारे पास है, metal access defect, metal access defect, और दूसरे नुमर के हमारे पास रहता है, metal deficiency defect, metal access defect and metal deficiency defect, इनको हम लोगों ने explain करना है, जादे important यह है, थोड़ा सा important यह भी है, इसको भी discuss करेंगे हम लोग, सबसे पहले बात करते हैं, about metal access defect, metal access defect क्या होता है, सबसे पहले हम लोग बात करें किसकी difference between frankel and short की defect, इस defect को बनाया जाएं कुछ इस तरह से बनाया जाते हैं कुछ इस तरह से और इसको बनाओगे कुछ इस तरह से और मैंने बहुत famous इस जांपल बड़ा simple इस जांपल अपको दिया हुग है, एक जिनट मेरे कुछ थोड़ा से सको बनाया में टाइम लगेगा, क्यांपल उस बनाया जाओवाल को इस एक हाएं बड़ाल का राव doesn't not you, अज जएपल बड़ा है, लगेग़ाrul की के लुबाड़ा है, तरह के लावेगे खूछ टका की यह अब पेटर जब इन धुम्हों केस पर मैंने आपको पताया था मांगे चलो कि यह तुम्हारे बारसर का फर्स्ट बैच से जब उन्होंने पढ़ाना श्राट किया पर मत्रों पढ़ाते वगे एक साथ हो गया था तो देखी तर फर्स्ट बैच हो गा तो कमबचे हैंगे और अगर अच्छा पढ़ाते और थे तो सैंक्न बैच में अब बहुत जागा है ऐसा ही कुछ हूआ था और आसे कुछ हम लोग यहां पर ही समध रहें अब क्लास में अब ये दुनों बात कर रहे हैं तो मैं क्या करूँगा अब पहला साल है तो मैं इन भाईजार को उठागे पिछे बेज़ू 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 बेज़ने की जगए निया बहुत बीड़ बार रहे हैं क्यों नहीं बाहर किया क्योंकि सर लड़कों कोई पिछे बेज़ू बेज़ू बाहर निकाल दिया तो आप लोग देखिए इन इस डिफेक्ट का टाइन चेंज देर पोजिशन या कहलेजी लीव देर पोजिशन एंड ओक्यूपाई इंटरस्टिशियल साइट इंटरस्टिशियल साइट इसमें खटाइन अपने जगह छोड़ेगा और किसी इंटरस्टिशियल साइट पर जाके बैठ जाएगा इस डिफेक्ट में क्या होगा अगर तो यह भी बात कर रहा होगा मुसको विबार निकाल देंगे तो इन इस डिफेक्ट इक्वल नंबर ओफ कटाइन्स एंड अनाय लीव दा लैटिस लीव दा लैटिस का अंतलब क्या है इस रूम को ही छोड़ के बाहर चले गया हो के लिए अगरी बात आई इस डिफेक्ट में अगर बात करें जितने बच्चे पहले थे यह जितने आइंस पहले थे उतने आइंस अब भी हैं तो हम लोग क्या लिखेंगे मास रिमेंस सेम मास क्या रहेगा सेम रहेगा इस डिफेक्ट में बाहर चले गए हैं तो मास क्या होगा भी बोली मास क्या नहीं रहा है इसमें decreases, mass इसमें decrease हो जाएगा, अब mass इसमें same rise में decrease जो, अब density पे अगर मैं बोल्यूम तो same है, अब density is directly proportional to mass, अगर mass same है, तो अब आपने क्या लिक होगे density remains same density remains same, density same रहेगी, और इसमें बात करें इसमें density पे क्या फरक पड़ेगा, density decreases, इसमें density decrease हो जाएगी, बाता है electrical conductivity, कि बिजली अच्छे से pass होगी या नहीं होगी, आप चैक कीजिए, यहाँ पे क्या है, जितने ice पहले थे, जितना space पहले थे, सब कुछ उतना है, इसमें ice बहुत ज़्याद है, बट move नहीं कर पा रहे थे, space बनगे, अच्छे से move कर पाएंगे, इसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा, तो आप रूब लिख सकते हो, electrical conductivity, electrical conductivity remains same, इसमें electrical conductivity क्या रहेगी, सेम रहेगी, और इसमें बात करें, electrical conductivity, सिर्फ एक प्रोपर्टी है, जो यह अच्छी स्योग करता है, वो है ये, इसमें electrical conductivity पेटजी, increase हो जाएगी, increases, क्लियर है, सब जो increase होईगी, क्यूंकि ions को move करना का space मिल गया है, अले वो मूब निकर पा ले थे, अब conductivity की लिए ions को move करना भी जुरूरी है, अब आप अग्ली बात ताहिए कि, इसमें मैंने दो बाते कर रहे थे, सिर्फ लड़कों को उठा के पिछे बेज़े, तो obviously वो लड़का नजरों में कम है, important, वो इसमें दोनों को बाहर किया है, दोनों बात कर रहे से दोनों को बाहर किया है, तो कोई partiality तो नहीं कि, सब कोई को उखना है, तो देखी, इसमें लड़के को उठा के त्यूंप लिच्छे बेज़े है, क्यूंकि size of cation is smaller, smaller than size of anion, क्यूंकि cation का size होता, वो anion से छोटा होता है, इस case में बात करो, इसमें दोनों को बाहर किया है, तो आप लोग लिख सकते हो, size of cation is equal to size of anion, इसमें cation का और anion का size हो रहेगा, वो equal रहेगा, अगली बात पर चलते हैं, जो important point भी हो सकता है, है भी, ये defect कब हुए जब बच् पुछे बेज दिया, तो आप रुभी सकते हो, this defect occur in low coordination number, ये defect कब होता है, जो coordination number low होता है, ये कब हो, जो bit bar बहुँ जादा थी, तो हमने पिछे रहेगी बेजा, हमने सिद्धी बाहर किया, तो this defect occur in high coordination number, पेपर भी कोशिंग का difference पुछा जासकते है, बहुँ जादा चांस ह ये फिर आपसे पुछा जासकता है, वो कौन सा compound जो दुनों defect शो करता है, that is agbr, silver bromide दुनों शो करता है, और और जहाँ example हो सकते है, यहाँ पर हो सकते है, nacl, kcl, kbr, यहाँ पर हो सकते है, agcl, agi, agbr तो दुनों में हो ही गया, एक example में बहुत important रहते हैं, ठीक है, फ्रैंक जो है, वो generally silver की तवारा शो किया रगता है, अब है non-stoichiometric defect के टाइप, अब non-stoichiometric defect के बेड़े जो दो टाइप होते हैं, पहला, metal access defect, access defect, और दूसरा, metal deficiency defect, अगर एक चीज में आपको बताता चलों कि metal access defect कब हो सकता है, कब metal access defect होगा, अगर याद हो metal access जो है, वो type है किसका, non-stoichiometric, अगर कभी भी कटाइण जादा हो जाए, अनायन से, तो metal access defect होता है, और अगर कभी भी number of anion, ज्यादा हो जाए number of cation से, तो पैटा जीवों कॉन सा defect होगा metal, deficiency defect होगा, अब समझने वाली बात यह है, कि cation ज्यादा किस तरह से हो सकते हैं, पहला, anion vacancy की बज़े से हो सकता है, anion vacancy अगर हो, अब जब anion अपनी ज्यादा छोड़के चला जाएगा, तो anion अपने अप कम हो जाएगा, हमरा काम तो यह है है, कटायन को ज्यादा करना, anion को कम करना, या फिर कब बन सकता है, interstitial, interstitial sides are occupied by cation, या फिर आप देखो यहादा थिर्यूजेट टोप करना इस दो तरीके हैं, यह तो खुट ज्यादा अच्छे नमबलिया और दूसरों को कम लाने को मिजबूर कर दो, जो पहले हमने anion को कम कर दिया, और दूसरे के इसे में, हम कटायन को ज्यादा कर देखों, सेम फिए वहाँ पे होगा, ठीक है हम लोग यहाँ पर, anion को ज्यादा किस तरह से कर सकते हैं, कटायन रुकैंसी करके, कटायन रुकैंसी करके, और दूसरा, इंटरस्टिशियल साइट इंटरस्टिशियल साइट्स ओक्यूपाइड बाई अनाय दोसरा तरीका यह हो सकता है तो अभी हम लोग सबसे इंपोर्टन है इसमें इसको हम लोग एक्स्प्लेंड करने जा रहे हैं हमारे पास एक सोलिड है माल दीजें हमारे पास है एक्स एक्स एस एद्योय अंने पोश्टिव एदिव मैं इसको ही और घर करूं अ हुँ ठीक है, when a solid is heated, anion leave the lattice and create a hole, create a hole, anion अपनी जगह छोड़ दी, anion अपनी जगह छोड़ के बाहर चला गया और यहाँ पर एक hole create हो गया, इस hole को हम लोग क्या बोलते हैं, anion vacancy, क्या बोला जाता है, anion vacancy, जब इसने अपनी जगह छोड़ दी, तो इसे क्या बता जाएगा, anion vacancy, and this hole is occupied by electron, और इस hole को क्यों occupy कर लेगा, क्योंकि, anion अपनी जगह छोड़ के गया है, तो negative charge कम हो रहा है, तो negative charge को पूरा करने के लिए हम यहाँ पर एक electron डाब देंगे, अब इस जगह को बुदा दाएगा, f-centre, occupied by electron, and as a result, as a result, ionic solid becomes color, यह जो ionic solid है, यह color हो जापता है, और इस process को कहा जापता है, f-centre, repeat कराओं, जो आप एक ionic solid को गरं करोगे, तो क्या होगा कि anion, अपनी जगह छोड़ के जाएगा, anion अपनी वकैंसी को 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 पाई कर लेगा, electron वकैंसी कर लेगा, and मैं को काओं, कि जैसे आप anacr को गरं कर रहे हैं, तो anacr का color हो जाता है, white से yellow color हो जाता है, ठीक है, बड़ा famous है यह f-centre, f-centre का मतलब होता है, color center, यह इसको color provide करेगा, clear है, तो defect से generally question यहा, तो f-centre से आता है, या फिर frontal या short की से आता है, चिप cause अगरी से, तो अब यह बात करते हैं हम लोग electrical properties of solids की, ठीक है, solids को electrical properties की base पर भी classify किया जाता है, किस तरह से classify करेंगे, देखें, तेन तरह से classification होती है, conductor, semiconductor, insulator, conductor क्या होते हैं, which allow the electricity to pass through them, allow the electricity to pass through them, जो अपने अंदर से electricity को pass हो जाने दे, जिनके अंदर से electricity pass हो जाती है, insulator क्या होते हैं, which doesn't allow, which doesn't allow the electricity to pass through them, जो अपने अंदर को electricity को pass, नहीं होने देते हैं, और semi-conductor क्या होते हैं, whose electrical conductivity lies between conductor and insulator, जिनकी electrical conductivity lies करती है, between conductor and insulator, conductor and insulator के बीच नहीं, यह इनकी conductivity की range होती है, conductor की 10 की पावर 4 to 10 की पावर 7, ohum inverse, centimeter inverse, semiconductor की होती है, 10 की पावर minus 6 to 10 की पावर 4, ohum inverse, meter inverse, and जो insulator होते हैं, 10 की पावर, minus 20 to 10 की पावर, minus 10, ohum inverse, meter inverse, क्लिए हैं, अभी जुरूरी बात है, example भी कर लीजी आप, connector के, अच्छा, types की बात कर लूँ, इसके दो type होते हैं, पहला हमारे बास होता है बेटा जी metallic connector, metallic connector, जाद अच्छे से हम लोग next chapter में पढ़ेंगे, and electrolytic connector, electrolytic connector, इसके दो type होते हैं, पहला होता है हमारे पास, intrinsic semiconductor, intrinsic semiconductor, and दूसरा हमारे पास होता है, extrinsic semiconductor, extrinsic semiconductor, और इन भाइस आपको कोई type की नहीं होता है, ठीक है, क्योंकर में सबचले पास होती हैं, type के लिए करना है, conductor के अगर मैं example की बात करूँ, like iron, aluminium, gold, silver, या फिर NACL, KCL, यह सब इसके example हो सकते हैं, semi collector की example की बात करूँ तो, silicon, germanium, यह group 14 के element है, बहुत बढ़ी है semi connector होते हैं, इनके खाथ बात क्या है, कि इनके पास, चार electron होते हैं, और जिसके पास electron और hole बराबर होते हैं ना, उसे हम लोग बोला करते हैं, pure semi connector, और अगर मैं बात करूँ insulator की, insulator के example हों में बटा जी जो america solid होते हैं, glass, rubber, plastic, यह सब जो है, example है किसके, insulator के, ले जाद रखेगा, अब देखो, जुरूरी बात समझ रहें कि यह है, किन में से बिजले पास होते हैं, इन में से बीच-बीच में होते हैं, अच्छा यह जो तीनो टाइप है ना, यह जो तिन्ने टाइप है, conductivity increases with temperature, जाद रखना, conductivity increases with temperature, temperature, temperature बढ़ने से इनकी conductivity बढ़ती है, सिर्फ यह एक टाइप है जिनकी conductivity decrease होती है, conductivity decreases with increase in temperature, clear है, आगे बढ़ीं, तो insulator की बात करते हैं, insulator को कोई फंडा नहीं अबता है, अच्छा, एक ना, band theory के उपड़, define किया रहता है, band theory से related, band theory में हम लोग दो तरह की band उपकते हैं, एक उत्ता है field band, यह उत्ता है field band, इस band को हम लोग valence band भी करते हैं, field band या field, valence band, ठीक है, इसमें बहुत सारे electrons होते हैं, और एक उत्ता हमारे पास, empty band, curly band होता है, empty band, और इस empty band को हम लोग बोलते हैं, conduction band, conduction band, और इसके बीच का जो gap होता है, इसे बोलते है, energy gap, या फिल कह सकते हैं, forbidden zone, forbidden zone, अब field band मतलब जिसमें बहुत सारे electron field हैं, भरे हुए हैं, और empty band मतलब जो खाली है, इन electrons को यहां से यहां जंप करना है, जितनी असानी से वह जंप कर सकता है, हम बोलेंगे उतना अच्छा conductor है, अब since conductor है, conductor में यह कुछ इस तरह से बनाते हैं, हम लोग, I think आप लोग समझ गी होंगी, यह होता है field band, यह होता है empty band, और कोई energy gap नहीं होता है, अब बात करते हैं semi-connected, semi-connected में कुछ इस तरह से होता है, ठीक है, यह होता है field band, यह होता है empty band, ठीक है, और इनके भीच में होता है small energy gap, energy gap होता है, बट वो छोटा सा होता है, small energy gap, अब insulator की बात करें, insulator कुछ इस तरह से होता है, इस तरह से, very large energy gap, और इस energy gap को fill नहीं प्याजा सकता, very large energy gap, अच्छा, बेटा समझे, semi-connect के रिजाब करोते हैं, silicon germanium, जिसमें 4 electron होते हैं, इन्हें pure semiconductor बोलते हैं, जिसमें electron और hole बराबर उसे बोलते है, pure semiconductor और pure semiconductor यानी intrinsic semiconductor, हमारे पास अगले जो होते हैं, एक मैं इसको rough कर दूँ, इसको rough कर देता मैं, हाँ, तो extrinsic semi-connectors क्या होते हैं, extrinsic semi-connectors किसे बोल लहीं हम लोग, simple सी definition होते है, in which number of electrons are not equal to number of holes, जिसमें electron और holes बराबर नहीं होते, these are impure semiconductor, यह क्या होते हैं, impure semi-connectors होते हैं, ठीक है, and two types होते हैं इनके, first is n-type semi-connector, and second is pre-type semi-connector, and these are formed by doping, यह किस process के दुवारा बना जाते हैं, यह process के दुवारा बना जाते हैं, which is known as doping, doping अभी हम लोग ने एक word समना, impurity defect, impurity defect में क्या करते हैं, हम लोग foreign impurity add करते हैं, same doping में भी हम लोग क्या लगते हैं, foreign impurity add करते हैं, doping, sports industry का बड़ा famous word है, जो players होते हैं, वो doping करते हैं, injection लगा लेते हैं, harmful दुवाईयों के, यह जिसे उनकी power बड़ जाती है, तो same fundraise में भी है, हम भार से वो chat करेंगे, समझे देखें आप लोग कैसे ही होगा, एक तरफ हम लोग लिएते हैं, n type, और एक तरफ हम लोग लिएते हैं, p type, अच्छा, समी करेक्टर के best example कों से होते हैं, silicon germannium, हम नहींठ याप सिलिकॉन लेक्डिया, silicon, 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 silicon silicon, silicon फीलर्म लेहँ नहींठ भी खालिक दिया, silicon लिख दिया, Silicon, silicon, Silicon Silicon Agroeng and silicone हम नहींठ धिलीध कियां, एक सिलिकॉन को डाती है अब आप चैप करों बेटा जी और इसमें यहां पर भी यह बात है आठ सिलिकॉन है तो अपलोग लिख सकते हो 32 इलेक्टोन होंगे इसके पास और 32 होल्स होंगे इसमें इंप्यूर्टी आड करनी है अब नेग्टिव टाइप बनाना है तो हमें इसमें कोई ऐसी चीज़ आड करनी पड़ेगी इसके पास नेग्टिव ज्यादा हो नेग्टिव आज होता है इलेक्ट्रोन पे जिसके पास इलेक्ट्रोन ज्यादा हो और ग्रूप 14 से ज्या तो यहां से हम लोग ने इसमें फास्वर्स एड़ कर दिया यह फोरन इंप्यूर्टी है अभी हमने डॉपिंग कर दिया डॉपिंग मतलब बाहर जो कोई चीज लाग इसमें डाल दी हमें अभी यहां पर पीटाइप बताने की पॉसटिट्रेप याने जिसके पास एलैक्टरोन कम हो हो बोल जाथ हम और group 14 से electrons कम किसके पास होंगे 13 के पास तो आप लोग लिख सकते हूँ group 13 impurities are added इसमें कैसी impurities हम लोग add कर रहे हैं group 13 की impurities को add कर रहे हैं group 13 क्या होता है baba, ali गया, india से thailand, हम लोगों ने यहाँ पर add कर दिया aluminium focus किजिए रहा 15 के पास कितने electron होते हैं पिटा धी? याद रखिये, 15 की पास होंगे 5 electron total जगा 8 की उत्ती है 13 holes होंगे group 13 के पास कितने electron होंगे? 3 electron total जगा 8 की उत्ती है, 3 holes होंगे 3 electrons होंगे 5 holes होंगे ठीक है, जब आपने इसमें यहां पे 37 होल्स है और यहां पे 35 होल्स है और यहां पे 35 होल्स है 32 इस बबड़्रों थे रह हमने इंप्रेटी की यह अपने साथ जादर अंपर इस रीचिह डर लें लेगर आलेगा आप लोग फास लेक्त्रों है अपर इसके पैंडावलन के वैंटम दिशादा है ठीक है, और यहाँ पर आप लोग ने कैसे purity अड़ की है, विट्राइन जिसकी विलन्शी तीन है, विट्राइन प्यॉरिटी आपने अब पर आड़ की है, आपके समझेए कि यहाँ पर इलेक्ट्रोंस जादा है, तो आप लोग लिखोगे, electrons are in majority यहाँ पर electron in majority है और यहाँ पर क्या है holes are in majority ठीक है और जो majority में है current OC के वज़े से pass होता है तो electricity pass due to flows due to electrons और उसमें electricity flows due to holes आएगा यह important रहेगा और बड़ा important बनता है N type का P type का semi connector गब बनता है N type semi connector जब group 15 की purity एड़ होंगी तो अभी बात करते हैं बिल्कुल लाज्ट टोपिके चेप्टर का that is magnetic properties of solid magnetic properties of solid means कि अगर हम किसी solid को magnet के सामने रखेंगे तो वो किस तरह का behave करेगा किस तरह का behavior में वहाँ से observe होने वाला है तो देखे इस base पे हम लोग solid को five classes में divide कर सकते हैं फर्स परा-magnetic, दिया-magnetic, फ़रो-magnetic, अंटि-फरो-magnetic और फ़री-magnetic बंध आक सो स्पे-लेटिव कोशन भी बेकि परा-magnetic क्या होते हैं पिछाए विजर्ट्र मेंट्रीच्टिव टो आर्स-न्या प्रेक्टिव जो अट्रेक्टिव करेंगे लाये करता है इनके भीजिंद इनके बेचे में बीजिन, waar में अकितलं में बीजिन के हैं लिए रिपल्सिव इस टॉंग होती है अट्रीव रिपल्सिव इनका मैंटिक राइटर इब करते हैं तो याद माणक्ञ और डायमा को डिफाइन किया लगता है उंदा बिस दो वेक्टों एकल अनके यह अनकैर्ड अन्केर अन्या जिद्ध किता है ड्यक्तों वाला अंक लो उनल्ड हम्तित दोब लैंश और इसमें क्या है ऐने कर लिए घ्षाप्पारोब और यहां पर यह चेफ्टर जो खतम होता है अच्छा पर्माइन्ट मेगनेट बनाने के लिए पर्माइटिक सब्स्टांस पर यूज के रहता है ।ububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububububub खर्तम हो जाएंगे वीडियो कैसी लगिए कमेंट सेक्षिन में जुरूर ताना और किन किन टॉपिक से वीडियो जाकते वो भी आप कमेंट सेक्षिन में बिता सकते हो thank you so much for watching बोजल मिलेंगे नहीं वीडियो में God bless you all